प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे के कहाँ silent hota hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में के के बाद एन हो, यदि किसी शब्द में इस के के बाद एन होगा तो वहाँ पर के को नहीं पढ़ा जाएगा, क्योंकि के वहाँ पर silent होगा। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में, यदि किसी शब्द में के के बाद एन होगा, यदि किसी शब्द में के के बाद एन होगा तो वहाँ पर के silent होगा, अर्थात के को नहीं पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए देखिए, यदि किसी शब्द में के के बाद एन हो तो के silent hota hai, अर्थात यदि किसी शब्द में के के बाद एन हो तो वहाँ पर के silent होगा, अर्थात के को नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए कोई शब्द है और हमने कहा था के के बाद एन होगा, के के बाद क्या है, एन है, अर्थात इस के को नहीं पढ़ा जाएगा। के के बाद एन है अर्थात के को नहीं पढ़ा जाएगा, तब हम इन्हें पढ़ेंगे, एन ए पी को पढ़ेंगे और इनका उच्चारण होता है नेप अर्थात शिखर। दूसरा देखिए, इसमें भी के के बाद एन है अर्थात के को नहीं पढ़ना, तब हमें एन डबल ई को पढ़ना है और इसका उच्चारण होता है नी, जिसका अर्थ है घुटना। देखिए यहाँ भी के के बाद एन है अर्थात हमें के को नहीं पढ़ना, तब हम इसे पढ़ेंगे एन आई एफ ई, तब हम इसे पढ़ेंगे नाइफ अर्थात चाकू। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.